करोना वाइरस महामारी के करण पैदा हुए आर्थिक हालात के मद्दे नजर केंद सरकार ने अपने करमचारियों के महंगाई भत्ते को रोक रखा है सरकार ने जनवरी दोयाद 20 से महंगाई बत्ते को रोक दिया था यह रोक जून दोयार 21 तक है 17 से 28 फिजदी हो सकता है आपका डिये जनवरी दोयार 20 में केंदी करमचारियों का डिये 4 फिजदी बढ़ा था इसके बाद दूसरी चमाई यानि जून दोयार 20 में इसमें 3 फिज बढ़ा है इस तरह डिये 17 फिजदी से बढ़कर 28 फिजदी होने से करमचारियों को लाब होगा हानाकि सरकार ने पिछले साल जनवरी से ही इसमें रोक लगाई हुई है इसके बाद पीए बैलेंस में भी बढ़ोत्री हो सकती है पीएफ का कैलकुलेशन हमेशा वेतन और महं हैंगाई बत्ती में बढ़ोत्री से पीएफ बैलेंस में भी बढ़ोत्री हो सकती है डिये में बढ़ोत्री से केंदी करमचारियों को डिये एचरे ट्रेवल अलाउंसेस यानि टिये और मेडिकल अलाउंसेस सीधे तور पर प्रभावित होगा डिये 17 फिजदी से बढ़कर 28 25 विजदी होने से ना केवल केंधी करमचारियों की सैली में बढ़ोत्री होगी बल्कि इस से PF में भी उनका योगदान बढ़ेगा. PF बढ़ने से उस पर ब्याज भी जादा मिलेगा. केंध सरकार के करमचारियों की PF contribution बेसिक सैली प्लस दी ये के आधार पर तै होता है. रोक लगाए जाने का बेसब्डी से इंतजार है रोक हटाए जाने का बेसब्डी से इंतजार है सरकार ने जून 2021 तक D.A. और D.R. फीज कर रखा है अगर जुलाई में D.A. और D.R. बहाल होता है तो इसका फाइदा कें सरकार के करमचारियों और पूर्व करमचारियों यानि पैंसनर्स को भी होगा ऐसे में अगर मेंगाई भत्ता बहाल होता है तो लगबग 58,000,000 पैंसनर्स को भी इसका बड़ा फाइदा मिलने वाला है क्या है मेंगाई भत्ता थोड़ा सभी बता देते हैं मालूम हो कि महंगाई बत्ता वेतन का एक हिस्सा है यह करमचारी के मूल वेतन का एक निश्चित फिस्दी होता है जे इसमें महंगाई के असर को कम करने के लिए सरकार अपने करमचारियों को महंगाई भत्ते का बुक्तान करती है और इसे समय समय पर बढ़ाया जाता है रिट अब तक आपके हिसाब से डियो और डियार बढ़ सकता है बैसे मेरे हिसाब से 30-32% तक जून 2020 के बाद मैं इसमें बड़ोती होने की पूरी पूरी संभावना जैताई जा रही है वीडियो अच्छे लगा तो लाइक करीगा इसको सेर सभी के साथ करीगा ऐसी न्यूज और